हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? वेलकम टू, क्या मेरे मुंह में तो नहीं लगे ink? <laughs> Welcome to this new episode. अभी हम डी ब्रोगली वेवलेंथ पर ही बात करेंगे, ठीक है। तो इसके पिछले वाले एपिसोड में हमने डी ब्रोगली वेवलेंथ के बारे में, या कह लो कि मैटर वेव के बारे में हमने आपको थोड़ा समझाया था। तो उसको रिमाइंड करा देते हैं कि अगर कोई मास या मैटर कह लो, मास मीन्स मैटर, क्योंकि मैटर में मास होता है, तो ये मास है और ये मूव कर रहा है, मतलब ये मोशन में है, तो इस मास के मोशन के चलते इसमें एक मोमेंटम क्रिएट हो रहा है पी, ठीक है। और ये कितना है, ये मास इंटू वेलोसिटी है, आप जानते हो। तो डी ब्रोगली ने बोला कि इस मैटर में अगर मोमेंटम है तो ये मैटर एक वेव की तरह भी काम करेगा, और उस वेव की वेवलेंथ, यानी उस मैटर वेव की वेवलेंथ लेमडा डी, डी लगाते हैं डी ब्रोगली के रिस्पेक्ट में, उनको आदर देने के लिए, H by M V. Basically M V नहीं लिखना चाहिए, एच बाई पी मोमेंटम। पहले ये तो हमने मास का ऐसे ले लिया, इसलिए इसको लिख देंगे यहाँ पर एम वी। ये फंडामेंटल चीज़ है। अब देखो हम यहाँ पर नॉन रिलेटिविस्टिक ही लेंगे, जैसे एक गाड़ी जा रही है या एक बाइक जा रही है या एक फुटबॉल जा रहा है, ऐसे किसी मोशन में, बस ताकि हम P equal to M V लगा सकें, ठीक है। ये देखो आया, ये मैटर किसी वेलोसिटी से जा रहा होगा जिसके चलते इसमें मोमेंटम आया और उसके चलते डी ब्रोगली वेवलेंथ यानी उस मैटर की मैटर वेव की वेव वेवलेंथ, तो H by M V, where H is the Planck constant. ये सब आप जानते हो। थोड़ा इसको अगर आप चेंज करो तो ऊपर वी से मल्टीप्लाई करो, यानी वेलोसिटी से नीचे भी, तो एम वी स्क्वायर आ जाएगा। एच वी और एम वी स्क्वायर को टू इंटू हाफ लिख सकते हो, या पहले हाफ कर लो और बाद को टू, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये आ जाएगा H V by under root two, और ये काइनेटिक एनर्जी है उस मास की। तो अगर हमको किसी मास का वेलोसिटी पता है और हमको उसकी काइनेटिक एनर्जी पता है तो हम उस मास की मैटर वेव की लेंथ यानी वेवलेंथ यानी डी ब्रोगली वेवलेंथ निकाल लेंगे। ठीक है, सिर्फ न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए के कॉन्सेप्ट से ही हम बता रहे हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं। ठीक है, सिर्फ आप लोगों के यूज के लिए, क्योंकि आप लोगों को तो जस्ट न्यूमेरिकल सॉल्व करने होते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती हैं एग्जाम्स में। ठीक है, इसको थोड़ा और तरीके से भी आप लिख सकते थे। ये तो तब यूजफुल है जब आपको उस मास की वेलोसिटी पता हो और उस मास की काइनेटिक एनर्जी पता हो, यानी अगर आपको मास ना पता हो। और अगर आपको मास पता है और वेलोसिटी नहीं पता है तो क्या करेंगे, तो एच बाई एम वी, ये तो आप जानते ही हैं, P equal to M V लिखो, मोमेंटम। क्या करो, एक इसको काइनेट, हमको देखो, हमको वेलोसिटी नहीं को चाहिए, ठीक है, हमको, हमको अब की बार वेलोसिटी नहीं चाहिए, हम यहाँ पर वेलोसिटी और काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में निकाल लें। अब की बार हमको मास चाहिए, मास। तो कुछ मत करो, हाफ और ये टू से मल्टीप्लाई करो, कोई दिक्कत नहीं। एम वी स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत आई? देखो हमने टू से मल्टीप्लाई किया और हाफ से मल्टीप्लाई कर दिया, कोई दिक्कत नहीं आई। ठीक है, तो क्या करते हैं हम, हाफ एम वी स्क्वायर लिखते हैं, ये वाला इसके साथ। हमको अब की बार वेलोसिटी नहीं खुलानी है, समझ में आया? तो हमने जैसे एक वी से यहाँ पर मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर एम वी स्क्वायर लाने के लिए हमको इसको बैलेंस करना है। हमको सिर्फ अब की बार पता है मास और काइनेटिक एनर्जी। इसमें क्या था कि अगर हमको वेलोसिटी और काइनेटिक एनर्जी पत-, मतलब पता हो किसी मास की, तो निकालने का फार्मूला वो। अगर अब की बार हमको सिर्फ मास और काइनेटिक एनर्जी पता हो केवल। तो कुछ नहीं करते हैं, ये टू पहले लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ताकि आपको समझने में थोड़ा आसान हो। हाफ एम वी स्क्वायर और ये टू, एक वी से मल्टीप्लाई किया था तो एक वी से डिवाइडेड भी कर देते हैं, और एक एम से मल्टीप्लाई किया था तो एक एम से डिवाइडेड कर देते हैं, कोई दिक्कत। ये एम और ये वी मिलकर क्या बना देगा, फिर से पी मोमेंटम, तो m into two into half M V square ऐसे लिख सकते हो, अपॉन एम वी, कोई दिक्कत कुछ नहीं किया हमने। ये एम वी मोमेंटम दे रहा है फिर से, तो ये आ गया टू, टू पहले लिख लो या अभी लिखा रहने दो ऐसे, एम इंटू टू और ये हाफ एम वी स्क्वायर क्या है, ये है उस मास की kinetic energy, okay, upon M V, M V मतलब मोमेंटम पी, तो ये पी इधर आ गया, तो P square equal to two पहले लिख लो अगर, टू एम मास और ये काइनेटिक एनर्जी के ई, तो यहाँ से मोमेंटम पी कितना आया, पी आ गया अंडर रूट टू एम और उस मास की काइनेटिक एनर्जी, करेक्ट। तो ये हमको मिल गया momentum in the terms of the mass and kinetic energy. तो पी उठा के यहाँ पे रखो यही फंडामेंटल फार्मूले में, तो डी ब्रोगली वेवलेंथ आ गई आपकी lambda D equal to H by P. तो पी की जगह पे अंडर रूट ये, मोमेंटम की जगह पे ये टू मास और काइनेटिक एनर्जी। इसको भी लिख चाहो तो इसको थोड़ा यहाँ लिख देते हैं, lambda D equal to H V by under root two kinetic energy. तो देखो आपको ये दो एक्सप्रेशन मिले, ये डी ब्रोगली वेवलेंथ किसी मास की तब या मैटर वेव किसी मास की तब, अगर आपको उस मैटर की या उस मास की काइनेटिक एनर्जी पता हो और उसका मास पता हो। ये, ये अगर आपको काइनेटिक एनर्जी पता है उस मास की, मास नहीं पता है, केवल वेलोसिटी पता है, तो ऐसे। और अगर आपको उस मैटर का मोमेंटम पी ऐसे मास भी पता है और वेलोसिटी भी पता है, तो ये तो फंडामेंटल इससे निकाल लेंगे, और ये तो यूनिवर्सल लॉ होता ही है। तो किसी मास के लिए जो नॉन रिलेटिविस्टिक हो, lambda D equal to H by M V, अगर मास वेलोसिटी पता है, लेमडा डी यानी डी ब्रोगली वेवलेंथ अगर मास और काइनेटिक एनर्जी पता है, और लेमडा डी यानी डी ब्रोगली वेवलेंथ अगर आपको वेलोसिटी और काइनेटिक एनर्जी पता है उस मास की। तो ये तीन फंडामेंटल फार्मूले हैं नॉन रिलेटिविस्टिक, ठीक है। मतलब धरती पर जो चीज़ें चल रही हैं उन्हीं के रिस्पेक्ट में है, ठीक है, हम लाइट के स्पीड से नहीं जा रहे हैं कहीं। तो ये हुआ डी ब्रोगली वेवलेंथ पर। हालांकि हमको लग रहा है हमने पिछले लेक्चर में यहाँ तक बता दिया था, लेकिन बोरियत नहीं होनी चाहिए, तो हमने इसको ऐसे एक अलग, एक अलग एपिसोड में बढ़ाया। चलो देखते हैं, थोड़ा आते हैं अपने एक एग्जाम्पल पर। एग्जाम्पल देने से पहले आप समझ ही गए कि lambda D equal to H by P, अगर किसी मास का मोमेंटम बहुत हाई है तो उससे एसोसिएटेड डी ब्रोगली वेवलेंथ स्मॉल होगी, या कह लो कि उससे रिलेटेड डी ब्रोगली फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी। लेमडा और म्यू यानी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी में इन्वर्स रेशियो होता है। तो मोमेंटम जिसका ज़्यादा है उसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ स्मॉल होती है। थोड़ा आते हैं अपने एक ऐसे एग्जाम्पल पर। नंबर वन, फुटबॉल है ये, या मान लो ये शोएब अख्तर की फेंकी गई बॉल है। हाईएस्ट स्पीड 161 किलोमीटर पर आवर, ऐसे ही है ना कुछ रिकॉर्ड उसका, या 162 कुछ है ना ऐसे ही। और इस बॉल का वजन, जो क्रिकेट की बॉल है मान लो उसका वजन है हमारा 150 ग्राम। एक सेकेंड एग्जाम्पल, एक सोल्जर की स्नाइपर गोली, ठीक है, इसका वजन मान लो है 50 ग्राम, ज़्यादा हो गया वजन, बुलेट जो निकलती है वो छोटी होती है ना थोड़ी, मान लो उस, इस बुलेट का वजन है लगभग 30 ग्राम, 30 ग्राम की बुलेट है और इसकी स्पीड जो है वो है 500 मीटर पर सेकेंड।
जरा देखते हैं कि इसकी मैटर वेव क्या होगी और इसकी मैटर वेव की वेवलेंथ क्या होगी, ठीक है। तो पहले आते हैं शोएब अख्तर की बॉल पर, इसको थोड़ा आसान कर लेते हैं, 160 किलोमीटर पर आवर। भाई शोएब जी माफ़ करना, समझाने के लिए थोड़ा मुझे भी आसानी हो जाएगी कैलकुलेशन करने में, वो एक की वजह से काफ़ी पॉइंट आ जाएंगे। तो इसकी वेवलेंथ जो है डी ब्रोगली वेवलेंथ या मैटर वेव कितनी आ जाएगी, एच बाई एम पी होता है मोमेंटम, तो H by M V, H by mass कितना है उसका 150 ग्राम, यानी केवल पॉइंट वन फाइव किलोग्राम, और किलोग्राम में ना, और वेलोसिटी 160 किलोमीटर पर आवर, यानी 160 into five by eighteen metre per second. Five by eighteen मतलब किलोमीटर को पहले 1000 मीटर में बदलोगे और आवर को सेकेंड में बदलोगे, और जब इसको आप डिवाइड करोगे तो ये फाइव बाई एटीन होता है, आएगा। 200 से डिवाइड करो, ठीक है। तो वही मतलब हुआ, ये, ये लगभग लगभग आ जाएगा, इसको अठा नाइन के अराउंड, नाइन के अराउंड, नाइन नहीं आएगा, थोड़ा कम आएगा, क्योंकि एटीन नाइनटीन टाइम्स होता है, ना-, नाइन टाइम्स होता है 162, तो लगभग लगभग 9 और ये 5, यानी लगभग लगभग 45 मीटर। हम्म, स्पीड आई है, मीटर नहीं, मीटर पर सेकेंड स्पीड 45 मीटर पर सेकेंड। तो जरा यहाँ पर स्पीड लिखते हैं 45 मीटर पर सेकेंड, तो ये आ गया एच बाई पॉइंट फिफ्टीन और इंटू फोर्टी फाइव, और ये टोटल चूंकि वेवलेंथ है तो ये मीटर में आ जाएगा। एच की वैल्यू सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू हम रखेंगे तब, ठीक है। जरा इस गोली को देखो, बुलेट को, इसकी मैटर वेव तो एच बाई एम वी इसमें भी लगाएंगे, तो एच बाई मास केवल 30 ग्राम यानी इतने किलोग्राम। सिमिलरली और वेलोसिटी यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं, 500 मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है। तो ये आ गया आपका H by zero point zero three into five hundred metre. सिर्फ एच की अगर न्यूमेरिकल वैल्यू रखें तो चलो रख ही देते हैं। तो six point six into tens power minus thirty four joule second नहीं लिखेंगे क्योंकि हमने सब कंबाइंड करके मीटर में ही लिख रहे हैं और वो जूल और सेकेंड भी एम के एस में ही आता है। और ये आ गया आपका पॉइंट वन फाइव और इंटू फोर्टी फाइव मीटर। और सिमिलरली यहाँ आ गया six point six tens power minus thirty four divided by zero point zero तीन और इंटू फाइव हंड्रेड। ये कितना आएगा, ये अब मुझसे मल्टीप्लाई करवाओगे six point seven five, okay. और ये कितना आ जाएगा, पंद्रह केवल। तो किसकी वेवलेंथ ज़्यादा हुई?